हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं, हम जिंदा हैं तो विपदाओं के वरदानों से हैं, हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं। कवियों के लिए नाराज होकर kavi sammelan में एक वाक्य बोल गए कि मैं कुछ घोषणाएं इन कवियों के फायदे की करने वाला था, अब नहीं करूंगा। उसी समय सात्विक स्वाभिमान की एक छोटी रचना मैंने लिखी। प्रिय अशोक जी ने एक वाक्य बोला, वो मैं ज्यों का त्यों याद रखता हूं। न्यूयॉर्क में विश्व हिंदी सम्मेलन में मुझे बुलाते समय, ये पुत्री हैं मेरे, एक वाक्य इन्होंने बोला था वहां कि मैं अपने देश के उस कवि को बुलाता हूं जिनकी पुस्तकों के नाम ऊपर नीचे लिख दिए जाएं तो कविता बन जाए। ये एक ऐसे करके इन्होंने बुलाया था वहां। मैं उसी पर रचना पढ़ता हूं। हम किसी की कृपा पर जीवित नहीं होते, अहंकार में भी जीवित नहीं होते, पर एक सात्विक स्वाभिमान रखते हैं ये सब। हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं, हम जिंदा हैं तो विपदाओं के वरदानों से हैं, हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं। फूलों का अभिनंदन हमने कभी न स्वीकारा, फूलों का अभिनंदन हमने कभी न स्वीकारा, पर कांटों से निभ गया सहज में ही भाईचारा। सुविधाओं के राजमार्ग भी आए रास नहीं, और जन्म जन्म से पीड़ा पटरानी ही पास रही। सुविधाओं के राजमार्ग भी आए रास नहीं, जन्म जन्म से पीड़ा पटरानी ही पास रही। हम दुख राजा के खास खास मेहमानों में से हैं, हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं, हम जिंदा हैं तो विपदाओं के वरदानों से हैं।
बहुत अच्छे, वाह।
चीन रूस या अमेरिका से हमको प्रीत नहीं, चीन रूस या अमेरिका से हमको प्रीत नहीं, गैरत गिरवी धरना इस मेरे कुल की रीत नहीं, गैरत गिरवी धरना मेरे कुल की रीत नहीं। भ्रष्टाचार भुखमरी शोषण मेरे भी दुश्मन, पर देशद्रोह का कंठ दबाने का भी निश्चित प्रण। लेकिन जुल्मों से टकराना मेरी लाचारी, क्योंकि गद्दियों से ज्यादा हमको धरती प्यारी। लेकिन जुल्मों से टकराना मेरी लाचारी, क्योंकि गद्दियों से ज्यादा हमको धरती प्यारी। हम जहर पिए मुस्काएं उन मर्दानों में से हैं, हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं, हम जिंदा हैं तो विपदाओं के वरदानों से हैं।
आ हा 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 वाह, बहुत अच्छे।
हाथों में हथकड़ी पांव में बेड़ी का गहना, हाथों में हथकड़ी पांव में बेड़ी का गहना, मातृभूमि के लिए चाव से कई बार पहना, इतिहासों में अमर रहें ऐसे कुछ चाह नहीं, ये जीवन बचे बचे मिट जाए कुछ परवाह नहीं। हम जय यात्रा के लिए हुए अभियानों में से हैं, हम जिंदा हैं तो नहीं तुम्हारे एहसानों से हैं, हम जिंदा हैं तो विपदाओं के वरदानों से हैं।
वाह वाह।
एक और इसी गोत्र में थोड़ा आगे बढ़ना पड़ेगा।
सच का कह देना बड़ा कठिन, एक दूसरी रचना इसी तरह, सच का कह देना बड़ा कठिन, सुनकर सह लेना और कठिन।
वाह, बहुत अच्छे, वाह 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 वाह,
सच का कह देना बहुत कठिन, सुनकर सह लेना और कठिन, लेकिन मुझको कहना होगा, तुमको सुनकर सहना होगा।
हाँ हाँ हाँ,
ये दौड़ कागजी घोड़ों की, ये घिसी पिटी नाटकबाजी, ये दौड़ कागजी घोड़ों की, ये घिसी पिटी नाटकबाजी, अफसर अफसर दफ्तर दफ्तर फाइल फाइल ये लफाजी। मैं खूब समझता हूं मित्रों, तुम सबकी तो मजबूरी है, पर हम तो कवि हैं, बागी हैं, सच कहना बड़ा जरूरी है।
जरूरी है। आ
हम तो कवि हैं, बागी हैं, सच कहना बड़ा जरूरी है।
वाह, क्या लाइन है, वाह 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 वाह
हम
ये जीवन भर निभाएंगे बच्चे आप,
एक बार पूरा सदन तालियां बजाए हाथ उठाकर।
ये पूरी जिंदगी वादा है।
सच कहना बहुत जरूरी है।
हम हम अग्निवंश में जन्मे हैं, पलते निस दिन तूफानों में। ये सब हम अग्निवंश में जन्मे हैं, पलते निस दिन तूफानों में, हाटों में बिकते नहीं और सजते न कभी दुकानों में।
वाह वाह
फुटपाथों के हम मीत रहे, साथी नुक्कड़ चौराहों के, पर नैनों में खटके कांटे से इस कारण नौकरशाहों के, नैनों में खटके कांटे से इस कारण नौकरशाहों के, खोटे बाटों से तुले नहीं हम अवसरवादी मंडी में, खोटे बाटों से तुले नहीं
वाह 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 वाह, हा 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 हा, वाह।
हम अवसरवादी मंडी में, पर बड़े ठाठ से चलते हैं कीचड़ वाली पगडंडी में। खोटे बाटों से तुले नहीं, खोटे बाटों से तुले नहीं हम अवसरवादी मंडी में, पर बड़े ठाठ से चलते हैं कीचड़ वाली पगडंडी में। शायर हैं सिंह सपूत रहे, इसलिए लीक पर चले नहीं, लीक तोड़ तीनों चले। शायर हैं सिंह सपूत रहे, इसलिए लीक पर चले नहीं, और समझौतावादी नहीं रहे, इसलिए किसी के भले नहीं।
वाह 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 वाह,
समझौतावादी नहीं रहे, इसलिए किसी के भले नहीं। इसलिए, इसलिए दर्द हम दर्द रहे, और इसलिए सुखों से दूरी है। हम सरस्वती के बेटे हैं, सच कहना बड़ा जरूरी है, सच कहना बहुत जरूरी है।
जरूरी है।
मेरे, मेरे हमराह दोस्तों, हम बीसवीं सदी के बेटे हैं। मेरे हमराह दोस्तों, हम बीसवीं सदी के बेटे हैं। दिखने में बड़े भाग्यशाली, लेकिन किस्मत के हेटे हैं। हमने देखा है कत्ल यहां सच्चाई का दोपहरी में, और हंसों को मुजरिम ठहराना कौवों की भरी कचहरी में।
वाह
हमने देखा है कत्ल यहां, हमने देखा है कत्ल यहां सच्चाई का दोपहरी में, हंसों को मुजरिम ठहराना कौवों की भरी कचहरी में।
वाह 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 वाह
और न्यायालय के सिर पर पड़ती, न्यायालय के सिर पर पड़ती सत्ता की ठोकर देखी है, जो कलम वेद रच सकती थी कुर्सी की नौकर देखी है।
न्यायालय के सिर पर पड़ती।
वाह वाह भाई वाह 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 वाह
सत्ता की ठोकर देखी है, जो कलम वेद रच सकती थी, कुर्सी के नौकर देखी है। सच कहूँ अगर तो मरण यहाँ, और चुप रहूँ अगर तो मरण यहाँ। सच कहूँ अगर तो मरण यहाँ, चुप रहूँ अगर तो मरण यहाँ। जो जितना बड़ा लुटेरा है उतना ही पूजित चरण यहाँ। जो जितना बड़ा लुटेरा है उतना ही पूजित चरण यहाँ।
वाह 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 वाह
मक्कारी के घर खुददारी, मक्कारी के घर खुददारी करती देखी मजदूरी है। हम जन्मजात विद्रोही हैं, सच कहना बड़ा जरूरी है, सच कहना बहुत जरूरी है। आओ आओ लावा बनकर धधके, बारूद बने विस्फोट करें। आओ लावा बनकर धधके, बारूद बने विस्फोट करें।
वाह
इस भ्रष्ट व्यवस्था के घर पर हल्ला बोलें, कुछ चोट करें। थोड़ी सी कड़वी बात, हम क्यों टांके उनके बिल्ले, हम क्यों थामे उनके झंडे, है फर्क सिर्फ हथकंडों का, सब एक घाट के हैं पंडे।
वाह हाय हाय वाह।
हम क्यों टांके इनके बिल्ले, हम क्यों टांके इनके बिल्ले, हम क्यों थामे उनके झंडे, है फर्क सिर्फ हथकंडों का, सब एक घाट के हैं पंडे। अपनी पीढ़ी के चेहरे का, अपनी पीढ़ी के चेहरे का हर दाग हमें ही धोना है, इस अंधकार के जंगल में उजियार हमें ही बोना है। इस अंधकार के जंगल में उजियार हमें ही बोना है।
वाह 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 वाह
यूँ शीश झुकाकर मत बैठो, यूँ शीश झुकाकर मत बैठो, आओ उठकर हुंकार भरो, ये सारी राह तुम्हारी है, आगे बढ़कर अधिकार करो। ये सारी राह तुम्हारी है, आगे बढ़कर अधिकार करो।
क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह।
शोषण का रावण जिंदा है, शोषण का रावण जिंदा है, रामायण अभी अधूरी है, हम हर खतरे से वाकिफ हैं, सच कहना मगर जरूरी है, सच कहना बहुत जरूरी है। और मित्रों, बता, उंगली बता देना, मैं जब ही बढ़ जाऊँगा।
नहीं, वो एक घोड़े वाली नाले वाली और वो पत्र, पत्र अम्मा का पत्र।
हाँ, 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 अच्छा चलिए, देखिए, अच्छा याद दिलाया। आप बहुत बार गए होंगे ग्वालियर। 35 वर्ष पूर्व कृष्ण मित्र और मैं गए थे। उस समय राजमाता सिंधिया जीवित थी। संस्कार भारती का एक कार्यक्रम वहां हुआ था और श्रद्धेय योगेंद्र जी तो थे ही वहां।
पिताजी थोड़े नजदीक हो जाइए, थोड़ी आवाज, इस मुख्य माइक की थोड़ी आवाज बढ़ा दीजिए।
तो वहां हमने उस नाले को देखा जो कूद नहीं सका था वो घोड़ा, उसमें पानी था उस नाले में।
हाँ अब ठीक है।
उस समय लक्ष्मीबाई की प्रतिमा खड़ी हुई थी वहां, आज भी खड़ी हुई है। मैं एक साल पहले गया, वहां पर पानी नहीं था नाले में, सीमेंट हो गया, प्रतिमा वहीं खड़ी है। मैंने वहीं सोचा, वहीं लिखा, वहीं पढ़ा, वही रचना पढ़ रहा हूँ, काश वो घोड़ा उस नाले को कूद जाता तो, इतिहास ही बदल जाता। इसी को पढ़ रहा हूं, देखिएगा। ओ घोड़े समर भवानी के, ओ घोड़े समर भवानी के, लक्ष्मीबाई मर्दानी के, तू चूक गया लिखते लिखते कुछ पन्ने अमर कहानी के।
वाह वाह, आहा, हाय हाय, वाह, आहा,
घोड़े, ओ घोड़े समर भवानी के, लक्ष्मीबाई मर्दानी के, तू चूक गया लिखते लिखते कुछ पन्ने अमर कहानी के।
वाह
तू एक उछाल हुमक भरता, नाले के पार उतर जाता, घोड़े बस इतना कर जाता, चाहे अगले पल मर जाता। ओ घोड़े समर भवानी के, लक्ष्मीबाई मर्दानी के।
वाह,
क्या उस दिन तेरी काठी पर असवार सिर्फ महारानी थी?
आहा,
क्या उस दिन तेरी काठी पर असवार सिर्फ महारानी थी? क्या अपना बेटा लिए पीठ पर केवल झांसी की रानी थी?
आहा, वाह वाह,
क्या अपना बेटा लिए पीठ पर केवल झांसी की रानी थी? घोड़े तू शायद भूल गया, भावी इतिहास पीठ पर था। घोड़े तू शायद भूल गया, भावी इतिहास पीठ पर था।
क्या बात है,
हे अश्व काश समझा होता, भारत का भाग्य पीठ पर था। हे अश्व काश समझा होता, भारत का भाग्य पीठ पर था।
वाह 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 वाह,
पल भर के एक फैसले से, पल भर के एक फैसले से भारत का भाग्य संवर जाता। घोड़े बस इतना कर जाता, नाले के पार उतर जाता, चाहे अगले पल मर जाता। वो घोड़े समर भवानी के। मैंने इतिहास से जोड़ा। हे अश्व काश उस दिन तूने चेतक को याद किया होता।
आहा, वाह,
हे अश्व काश उस दिन तूने चेतक को याद किया होता, और नाले पर ठिठके पांवों में थोड़ा उन्माद भरा होता।
आहा,
चेतक भी यूं ही ठिठका था, राणा सरदार पीठ पर थे, था लहू लुहान थका हरा, मेवाड़ी ताज पीठ पर था, लेकिन नाले के पार कूदने तक चेतक ने सांस नहीं तोड़ी।
वाह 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 वाह, क्या बात है,
नाले के पार कूदने तक चेतक ने सांस नहीं तोड़ी, और स्वामी का साथ नहीं छोड़ा, मेवाड़ी आन नहीं तोड़ी। स्वामी का साथ नहीं छोड़ा, मेवाड़ी आन नहीं तोड़ी। एक उछाल हुमक भरता, नाले के पार उतर जाता, घोड़े चाहे अगले पल मर जाता, वो घोड़े समर भवानी के, लक्ष्मीबाई मर्दानी के। अंत में देखिए, जो होना था हो गया मगर वो कसक आज तक मन में है। जो होना था हो गया मगर वो कसक आज तक मन में है।
वाह
तेरी उस झिझकन ठिठकन की वो चुभन आज तक मन में है।
वाह
तेरी उस झिझकन ठिठकन की वो कसक चुभन आज तक मन में है। हे नाले तू ही कुछ करता,
वाह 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 वाह,
हे नाले तू ही कुछ करता, निज निज पानी सोख लिया होता और रानी को मार्ग दिया होता, अनभल को रोक लिया होता।
क्या बात है,
रानी को मार्ग दिया होता, अनभल को रोक लिया होता, तो, तो तुझको गंगा मान आज हम तेरा ही पूजन करते। तो
वाह, हाय हाय, एक बार तालियाँ पूरे सदन की उठाएँ। वाह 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 वाह,
हे नाले, नाले तू ही कुछ करता,
ये है कवि की औलाद।
नाले तू ही कुछ करता, अनभल रानी को मार्ग दिया होता, निज पानी सोख लिया होता, अनभल को रोक लिया होता, तो तुझको गंगा मान आज हम तेरा ही पूजन करते और तेरे जल के छींटे लेकर हम अपने तन पावन करते। तेरे जल के छींटे लेकर हम अपने तन पावन करते। तेरे उस एक फैसले से भावी का लेख बदल जाता, घोड़े बस इतना कर जाता, नाले के पार उतर जाता, चाहे अगले पल मर जाता, वो घोड़े समर भवानी के। और मित्रों, मैं, मुझे अपने मन की बात करने की इजाजत भी दो मिनट दी जाए।
हाँ हाँ, अरे
मैंने सारी उम्र वीर रस गाया, मैंने कभी एक गीत सुना, मैं कभी नहीं छुपाता प्रेरणा कहाँ से ली। विनीत ने रोका था कि दिल्ली में अब कह मत कहना, वो बात नहीं कहूँगा। कुछ लोगों ने दुर्भाग्य रहा कि कविताएँ तो ली मेरी, गाई भी, प्रशंसा भी पाई, आंदोलन भी चले, पर गड़बड़ ये हुई, कमबख्त अगर नाम ले देते तो क्या बिगड़ जाता मेरा। तो अपनी कहकर ही गाते रहे, मैं भी टीवी पर सुनता रहा, कहता रहा ठीक है बेटा हमारी यूँ ही सही। मैंने एक गीत सुना और वो गीत ये था, गीत कितने गा चुकी हूँ इस दुखी जग के लिए, आज गाने दो मुझे पलाचार अपने भी लिए। मैंने इसी से प्रेरित होकर एक रचना लिखी। हम सब की ओर से अनगिन गीत उम्र भर गाए, लेकिन अनगिन गीत उम्र भर गाए, लेकिन खुद रह गए अगाए। हमने पूरी उम्र खपा दी जलकर पीर पराई में, सुन अनगिन गीत उम्र भर गाए, लेकिन खुद रह गए अगाए। सुनते रहे व्यथा औरों की, अपने दर्द कहाँ कह पाए। सुनते रहे व्यथा औरों की, अपने दर्द कहाँ कह पाए। हमने पूरी उम्र खपा दी जलकर पीर पराई में, इसीलिए तो चर्चित हैं हम अब तक लोग हंसाई में। हमने पूरी उम्र खपा दी जलकर पीर पराई में।
हमसे मत पूछो दुनिया में क्या क्या बुरा भला देखा है, हमसे मत पूछो दुनिया में क्या क्या बुरा भला देखा है, न्याय देवता के हाथों पर हमने खून लगा देखा है, न्याय देवता के हाथों पर हमने खून लगा देखा है। चंदा से उजले मुखड़ों पर भी काले धब्बे देखे हैं, और हमने देवों की चादर पर भी पैबंद लगे देखे हैं, हमने देवों की चादर पर भी पैबंद लगे देखे हैं। ये बिटिया मुझे क्षमा करें, पर कुछ प्रतिशत ऐसा है जो बोल रहा हूं, मेरे हिसाब से तो ज्यादा है, पर क्षमा सहित बोल रहा हूं बिटिया से। जीभ कांपती है कहने में, ये kavi sammelan हो रहा है, हम नहीं कहेंगे तो कौन कहेगा। जीभ कांपती है कहने में, फिर भी लो तुमको बतलाएं, सरस्वती के छद्म वेश में पूजती देखी विष कन्याएं। जीभ कांपती है कहने में, फिर भी लो तुमको बतलाएं, सरस्वती के छद्म वेश में पूजती देखी विष कन्याएं। इसीलिए तो, इसीलिए तो आग रमाए घूम रहा कविताई में, हमने पूरी उम्र खपा दी जलकर पीर पराई में, अनगिन गीत उम्र भर गाए। लाभ हानि का गणित फैलाकर जीना हमको रास ना आया, लाभ हानि का गणित फैलाकर जीना हमको रास ना आया, और ठाकुर सुहाती बात बनाने का हमको अभ्यास ना आया, ठाकुर सुहाती बात बनाने का हमको अभ्यास ना आया।
हा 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 हमको वाह।
देव दारुसम हर आंधी में अडिग रहे हम, हर आंधी में अडिग रहे हम, देव दारुसम शीश उठाए, और हर आफत को ललकारा है, कल आती हो अब आ जाए, हर आफत को ललकारा है, कल आती हो अब आ जाए। कड़वी से कड़वी सच्चाई कहने में बदनाम रहे हैं, इसीलिए तो अति विशिष्ट दुख मेरे घर मेहमान रहे हैं। कड़वी से कड़वी सच्चाई कहने में बदनाम रहे हैं, इसीलिए तो अति विशिष्ट दुख मेरे घर मेहमान रहे हैं। हम, हम साहित्यिक गीत लिख रहे, हम साहित्यिक गीत लिख रहे इस भीषण महंगाई में, इसीलिए तो चर्चित हैं हम अब तक लोग हंसाई में, अनगिन गीत उम्र भर गाए।
वाह।
इसका अंतिम अंश पढ़ता हूं। सबका अर्थ पानी के आशय आगारी होते हैं। नदिया पोखर कूप समंदर किस पर क्या विश्वास करें हम, नदिया पोखर कूप समुंदर किस पर क्या विश्वास करें हम, और पनघट ने प्यासे लौटाए मरघट से अब क्या आस करें हम।
बहुत अच्छे। वाह।
पनघट ने प्यासे लौटाए, नदिया पोखर कूप समुंदर किस पर क्या विश्वास करें हम, पनघट ने प्यासे लौटाए मरघट से क्या आस करें हम।
वाह वाह। वाह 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 वाह
गंगा जल हो या कि हलाहल, गंगा जल हो या कि हलाहल, सब कुछ निष्प्रिय रह पीना है। शिव होना तो बड़ी बात है, अब तो शव होकर जीना है।
शिव होना तो बड़ी बात है, अब तो शव होकर जीना है। सबके होकर भी न किसी के, हम वे बेघर बन जा रहे हैं। घातों प्रतिघातों से जीते हालातों से हमारे हैं, घातों प्रतिघातों से जीते हालातों से हमारे हैं। काश कभी खुद की भी चिंता कर लेते तरुणाई में, तो इस कदर ने चर्चित होते अब तक लोग हसाई में। अनगिन गीत उम्र भर गाए। और ये रचना पढ़कर मैं डेढ़, एक डेढ़ मिनट इन सब के लिए पढ़ना चाहता हूं, क्योंकि 80 वर्ष होने वाला हूं। तो आखिर हमारी पीढ़ी तो गई, इस पीढ़ी को कौन सिखा कर जाएगा? ये विद्वान हैं, ख्याति में बड़े हैं, पदों में बड़े हैं, साहित्य में बड़े हैं, पर भगवान ने एक चीज ऐसी दे दी, हम ही इनसे बड़े हैं, वो है उम्र। <laughs> इसका क्या करें? इसलिए हम एक सीख देकर अपना बैठना चाहेंगे। वो सीख ये है, कहा, बस मैं ये बता दूं, इसकी भूमिका तो ये है कि एक kavi sammelan था ऐसा ही, जब मेरा नंबर आया तो सं-, उससे पहले संचालक ने एक छोटी सी रचना पढ़ी। मैं नहीं जानता था वो संचालक तुकबंदी कब से करने लगा, पर जोधपुर में उसने ये लाइन बोली कि हम जो आवारा लफंगे जैसे बदमाश जो भी हैं इस पुरानी पीढ़ी के कारण से हैं, क्योंकि ये भी ऐसी रही होगी तब हम ऐसे बन गए। ये कहा उसने। और ये अंत में बोला, ये कविता जो पढ़ रहा हूं आज के अध्यक्ष balveer singh karun को समर्पित करता हूं, जो मेरे पिता हैं। अब मुझे नहीं पता था, सच मानिए
नहीं नहीं, किसी बच्चे ने नहीं।
ये मेरी पीढ़ी जाने, सच मानिए मुझे 5 महीने लगे थे इसका उत्तर खोजने में। कहीं ऐसा तो नहीं है नई पीढ़ी ने सही सवाल उछाल दिया हो अथवा गलत है। मेरी जिम्मेदारी है मेरी पीढ़ी की ओर से और इनकी पीढ़ी की ओर से आप सबको उत्तर देता हूं, आखिर वो क्या है।
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया कविता है, स्वागत रचना।
हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे।
वाह,
चंद्र, चंद्र बरदाई के बाद भूषण तक कितने साल बीते, उन सैकड़ों सालों में कोई भी रस का कवि उस चक्कर का क्यों नहीं हुआ? किसने रोका था जी? भूषण के बाद में श्यामनारायण पांडे को आने में इतने दिन लगे, कोई उस टक्कर का कवि क्यों नहीं हुआ? किसी कवि ने नहीं रोका। उसके बाद में बाल कवि बैरागी तक आते आते कितना समय लगा, किसी ने नहीं रोका। हरिओम पंवार तक आने में भी बहुत समय लगा, हमने तो कवियों ने तो रोका नहीं। क्यों नहीं रुका? शॉर्टकट ढूंढती रही ये पीढ़ी, इसलिए हम बोल रहे हैं। हमारी संस्कृति कहती है, वो एक ही वाक्य बोल देता हूं, अंग्रेजी फंग्रेजी संस्कृत छोड़ दें, हिंदी में ही बोल देता हूं, केवल हमारा ही देश है दुनिया में अकेला जो पिता रात दिन माला भजता है, हे भगवान मेरा पुत्र जिस दिन मुझे हरा दे मेरा जन्म सफल हो जाए। केवल हम बोल सकते हैं ऐसा।
और केवल केवल इस भारत का गुरु बोलता रहता है, गुरु मेरा शिष्य किस दिन मुझे पराजित कर दे, परमात्मा वो दिन कब आएगा। इसीलिए हमारे यहां कहा गया, अन्यत्र जयम आकांक्षेत पुत्रात् शिष्यात् पराजयम। हर जगह विजय की कामना करता हूं हे परमेश्वर, पर बेटे और शिष्य से हार जाऊं, बस ऐसा दिन दिखा दे। केवल हम हैं, इसलिए बोल रहा हूं मित्रों, इन सबको भी हम, हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे, दोष हमारा नहीं दोस्त बस तुम ही जरा देर से आए। हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे, दोष हमारा नहीं दोस्त बस तुम ही जरा देर से आए। लो ये महफिल तुम्हें समर्पित, लो ये पावन मंच संभालो, और लो थामो ये पुण्य पताका जिससे हम जल्दी घर जाएं। हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे।
वाह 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 वाह, क्या बात है।
गुमनामी के, गुमनामी के तिमिर चीर हम कीर्ति शिखर पर कैसे आए। गुमनामी के तिमिर चीर हम कीर्ति शिखर तक कैसे आए। और फुर्सत हो तो जाते जाते थोड़ा अता पता दे जाएं। सृजन लेखन इस पथ में अपने ही शव को बार बार ढोना पड़ता है और गंगा जल से नहीं कलम को शोणित से धोना पड़ता है।
वाह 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 वाह
इस पथ में, इस पथ में अपने ही शव को बार बार धोना पड़ता है, गंगा जल से नहीं कलम को शोणित से धोना पड़ता है।
वाह।
<coughs> इतना ही। और इस पथ का उद्देश्य रहा है धैर्य धर्म की कठिन परीक्षा, सतत साधना, दीर्घ तपस्या करना, बस निष्फलक प्रतीक्षा। इतना ही कर लो तो काफी, और तुम्हें क्या क्या समझाएं। लो थामो ये पुण्य पताका जिससे हम जल्दी घर जाएं। घर परिवार हमारे भी थे, इतना ही जान लीजिए। मेरे काव्य गुरु पंडित देवकराम सुमन थे, जिन्होंने 35 किताबें लिखी और कंधे पर रखकर बेची। मैं सहारनपुर में रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड एक ही जगह था, पैदल जाता था ताकि 2.5 रुपए रिक्शा के बच जाएं, और ट्यूशन करने की प्रतिज्ञा करती नहीं करूंगा क्योंकि अंग्रेजी अध्यापक होकर भी नहीं किए, और गरीब घर से आया था। पत्नी को जब मैं वहां लेकर गया गुरुजी से मिलाने तो कार भेजी उन्होंने। मैंने कहा आज तो तू चल रही है कार से। मैं 2.5 रुपए बचाने के लिए गुरुजी से झूठ बोलता था। वो कहते थे अरे रिक्शा कहाँ छोड़ी साहब, वो कॉलेज के पास छोड़ दी, एक सवारी उधर जा रही थी, और मैं पैदल जाता था 6 किलोमीटर 2.5 रुपए बचाने के लिए। हम तो वहां से आए हैं। घर परिवार हमारे भी थे, घर परिवार हमारे भी थे, लेकिन भटके जो बनवासी, केवल एक लिफाफे खातिर घूम रहे हो कर सन्यासी।
केवल एक लिफाफे खातिर घूम रहे होकर सन्यासी। इस यात्रा का फल इतना सा, इस यात्रा का फल इतना सा, सुनकर कौन जिसे हर्षाए, दिन तो रेल बसों ने छीने, रातें मंचों को दे आए।
वाह।
इस यात्रा का फल इतना सा, सुनकर कौन जिसे हर्षाए, दिन तो रेल बसों ने छीने, रातें मंचों को दे आए।
वाह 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 वाह
हम तो थकन मिटाने अपनी अब सीधे घर को जाएंगे, हम तो थकन मिटाने अपनी अब सीधे घर को जाएंगे। कुछ दिन इस पीड़ा को झेलो तब हम याद तुम्हें आएंगे, कुछ दिन इस पीड़ा को झेलो तब हम याद तुम्हें आएंगे।
वाह वाह वाह
ये बहकी बहकी सी बातें शायद काम कभी आ जाएं। लो थामो ये पुण्य पताका जिससे हम जल्दी घर जाएं।
वाह,
हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे। और अंतिम पंक्ति पढ़ता हूं। लो अब तुम्हें सौंपते हैं हम चादर धवल कबीरा वाली।
क्या बात है,
लो अब तुम्हें सौंपते हैं हम चादर धवल कबीरा वाली।
चादर धवल,
लो तुलसी का तेज संभालो पावन कलम निराला वाली। ये पुश्तैनी चादर, ये पुश्तैनी चादर, इस पर दाग कभी लगने ना पाए, और शीश भले ही कटे किंतु ये कलम कहीं बिकने ना पाए। शीश भले ही कटे किंतु ये कलम कहीं बिकने ना पाए।
वाह।
अन्यायों की देहरी पर, यही उपदेश अंतिम, अन्यायों की देहरी पर यदि शीश तुम्हारे झुक जाएंगे तो निश्चित है प्यारे बच्चों हम जीते जी मर जाएंगे। अन्यायों की देहरी पर यदि शीश तुम्हारे झुक जाएंगे तो निश्चित है प्यारे बच्चों हम जीते जी मर जाएंगे। मां वागीशा तुम्हें प्यार दें, हर आफत से राम बचाएं। लो थामो ये पुण्य पताका जिससे हम जल्दी घर जाएं। हम तो कई दिनों से बैठे अपना सब सामान समेटे, दोष हमारा नहीं दोष बस तुम ही जरा देर से आए।
वाह।
नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल जैन
और मैं नोनी जैन। Namokarchannel पर आपका हार्दिक स्वागत है।
सभी प्रकार के कार्यक्रम
चाहे वो धार्मिक हो, राजनीतिक हो या फिर सांस्कृतिक,
की फुल एचडी क्वालिटी में रिकॉर्डिंग कराने और उसे चैनल पर प्रसारित कराने के लिए हमसे आज ही संपर्क करें।
संपर्क सूत्र आपको वीडियो में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देर किस बात की?
तो देर किस बात की?
हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए पेज को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।